आज हम बनाएंगे caramelise orange pudding. Orange pudding को बनाएंगे हम चॉकलेट बिस्किट के साथ।
Hello foodies, welcome back to my channel Chef Rekha's Kitchen. आज इस वीडियो में आपको Orange Pudding बनाना सिखाऊंगी। हम बनाएंगे टू लेयर में Orange Pudding. आप रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल तो सब्सक्राइब कीजिए। उसके पास में बेल है उसे दबाइए ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। आइए अब हम Orange Pudding बनाना शुरू करते हैं।
हम बनाने जा रहे हैं Orange Pudding. मैं आपको टू फ्लेवर में Orange Pudding बनाना सिखाऊंगी। इसके इंग्रेडिएंट्स मैंने लिए मलाई, कॉर्नफ्लोर पाउडर लगेगा हमें, चाइना ग्रास लिए मैंने पच्चीस ग्राम, पचास ग्राम लगेगी शक्कर, एक गिलास लिया मैंने ऑरेंज जूस, सात से आठ लिए चॉकलेट बिस्किट। एक कढ़ाई को गर्म करेंगे, उसमें मैं डालूंगी, मेजरमेंट से डालना आपको एक छोटा बाउल पानी का, और इसे गर्म कर लेंगे। पानी गर्म हो गया है, इसमें डालेंगे हम चाइना ग्रास और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। चाइना ग्रास को पानी में डालकर दूसरे बाउल में निकाल लिया है और आप देख रहे हैं धीरे धीरे चाइना ग्रास इसमें मेल्ट होने लगी है। बिस्किट को जार में डालकर ग्रेन कर लेंगे, बारीक करना है आपको। बिस्किट के पाउडर को एक बाउल में डालेंगे। देखिए मैंने पाउडर बना लिया है, आप देख सकते हैं। बिस्किट के पाउडर में मिलाएंगे मलाई, आपको थोड़ी थोड़ी करके मिलाना है और अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लेना है। इस तरह से हिलाते हुए देखिए मलाई मिलाकर बिस्किट का डो तैयार कर लिया है। हमने जो मलाई ली थी वो इसमें से इतनी और बच गई है। डो की दो लोई बना लेंगे छोटी छोटी इस तरह से और इसे प्लेट में सेट होने के लिए रख देते हैं हम। इस तरह से हाथ से प्रेस करते जाना है आपको, देखिए इस तरह से। पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम इसे फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। कढ़ाई को गरम कर लिया, इसमें डालेंगे हम ऑरेंज जूस। ऑरेंज जूस गर्म होने लगा है, अब इसे हम इस तरह से हिलाते रहेंगे। अब हम इसमें मिलाएंगे शक्कर, तीन चम्मच शक्कर मिलाऊंगी मैं, या आपको पचास ग्राम शक्कर मिलाना है। आप आपके स्वाद के अनुसार भी शक्कर की मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसे हम इस तरह से हिलाते रहेंगे जब तक कि शक्कर मेल्ट नहीं होने लगती। ऑरेंज के जूस में शक्कर मेल्ट हो गई है। अब इसमें मिलाएंगे कॉर्नफ्लोर पाउडर तीन चम्मच और इसे हिलाएंगे एक ही साइड ताकि इसमें लम्स नहीं बने। आप जानते हैं नारंगी बहुत ही फायदेमंद होती है, इसमें बहुत ही औषधि गुण होते हैं। संतरे का जूस नित्य पीने से सर्दी जुकाम जैसी कई बीमारियों से हम दूर रहते हैं। कॉर्नफ्लोर मिलाने के बाद एक से दो मिनट हमने पका लिया। अब इसमें मिलाएंगे हम चाइना ग्रास, इससे जेली जल्दी से गाढ़ी हो जाएगी। देखिए, और फूड चाइना ग्रास मिलाने के बाद हम इसे एक ही साइड हिलाते रहेंगे जब तक कि गाढ़ी नहीं होने लगती। देखिए इस तरह से आपको हिलाते रहना है।
जब भी Orange Pudding बहुत ही अच्छी बनेगी। अब आप इसकी थिकनेस को देख सकते हैं। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। पुडिंग को सेट करने के लिए मैंने दो बाउल लिए, इनको हम ग्रीस कर देंगे ताकि पुडिंग अच्छे से निकल जाए। इस तरह से आपको दोनों को ग्रीस करना है। अब हम बाउल में डालेंगे गरम गरम जेली को। देखिए आपको पूरे बाउल भर देना है दोनों। पुडिंग को फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए। सेट हो रही है, इतने में हम एक कढ़ाई को गर्म करेंगे। उसमें मैं डालूंगी दो छोटी चम्मच शक्कर और मीडियम फ्लेम पर इसे हम हिलाते रहेंगे। इसे आपको मेल्ट करना है इस तरह से धीरे धीरे। शक्कर मेल्ट होने लगी है, हमें इसी तरह हिलाते रहना है मीडियम फ्लेम पर। हमको शक्कर को कैरेमलाइज करना है। ऑरेंज की जो हमने पुडिंग बनाई है ये चॉकलेट फ्लेवर में बच्चे तो बहुत ही पसंद करेंगे और बहुत ही इजी तरीके से बनाना सिखाया है मैंने इसे। देखिए शक्कर मेल्ट होने लगी है और उसका कलर भी चेंज हो गया है। हमें और इसको मेल्ट करना है। इसका कलर ब्राउन होने लगा है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे इसी तरह चलाते रहेंगे। शक्कर कैरेमलाइज हो गई है। पुडिंग अच्छे से सेट हो गई है। अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। प्लेट में सबसे पहले रखेंगे बिस्किट की लेयर, उसके ऊपर हम निकालेंगे Orange Pudding. इस तरह से आपको निकाल कर रखना है, धीरे धीरे इसको प्रेस करना है। अब हम दूसरी लेयर रखेंगे बिस्किट की, इसके ऊपर रखेंगे Orange Pudding. अब हम इसके ऊपर कैरेमलाइज शुगर डालेंगे। पुडिंग के सेंट्रल में डालेंगे कैरेमलाइज शुगर। इस तरह से डालना है आपको। इसी तरह मैं दूसरी पुडिंग पर भी डालूंगी कैरेमलाइज शुगर। देखिए इससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। चॉकलेट फ्लेवर में Orange Pudding recipe तैयार है। फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट से देकर जरूर बताइए और रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेयर करना ना भूलें।